तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए मैं आप लोगों के लिए भिन्न के एक छोटे से सवाल के माध्यम से आपको बताना चाहता हूँ कि वास्तव में अगर हम छोटे क्लास के बच्चों को भिन्नों का जोड़ना सिखाएँ तो उसको इस प्रकार के जो सवाल होते हैं जो बहुत सरल होते हैं और उसको हम बहुत आसानी से सिखा सकते हैं। तो इसको हम कैसे सिखाएंगे, देखिए आपको सबसे पहले तो इसका बेसिक जान लेना है। जैसे यहाँ पर देखिए तीन बटे पाँच है, है ना, जिसमें अंश तीन है और हर पाँच है, अर्थात अंश की संख्या छोटी है। लेकिन अगली संख्या देखिए प्लस लिखा हुआ है चार बटे पाँच, इसमें भी अंश के जो मान है चार है वो छोटा है अपने हर से। लेकिन तीसरा अंक दिया गया है वो भी भिन्न है सात बटे पाँच, जिसमें अंश का मान बड़ा हो गया है हर से। अब इस प्रकार के जो सवाल होते हैं उसको हम कैसे हल करें, तो याद रखिए इस प्रकार के सवालों को आपको बहुत आसानी से हल करना है और बच्चों को बहुत आसानी से इसी प्रकार के ट्रिक से सिखाना प्रारंभ करना है। कैसे, अगर इस प्रकार की भिन्न दिया हो जिसमें अगर हर पूरा समान है, ऊपर के संख्या चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, चाहे अंश से बड़ा हो चाहे छोटा हो, नीचे की संख्या को आपको देखना है। नीचे के अंक यदि बराबर है, चाहे वो एक अंकों का हो सकता है चाहे दो अंकों का हो। जैसे यहाँ पर नीचे नीचे में देखिए हमने पाँच लिया है, अगर ये दो अंकों की संख्या होता, जैसे दस होता पंद्रह होता कुछ भी होता, तो नीचे में जो भी संख्या हो और अगर वो बराबर है तो नीचे की संख्या को एक बार लिख देना है और कुछ नहीं करना है। और ऊपर में जो भी संख्या दिया है, ध्यान दीजिएगा, ऊपर में जो भी संख्या दिया है, जैसे तीन दिया है तो तीन ही लिखेंगे, चार दिया है तो चार ही लिखेंगे, और यहाँ पर ऊपर में जो भी दिया है जैसे सात दिया है तो हम यहाँ पर सात ही लिखेंगे। यहाँ पर आपको कुछ भी ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है। अब आपको क्या करना है, सिंपल सा ऊपर के संख्याओं को जोड़ देना है और नीचे में तो पाँच है तो उसको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। तो तीन और चार सात होगा, सात और सात कितना हो रहा है चौदह हो रहा है, तो ये हो जाएगा चौदह बटे पाँच। और दोस्तों ये आंसर हो चुका है। यदि ये पूरा कट रहा था तो कटा देना है और नहीं कट रहा है तो आपको इसको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन इसी प्रश्न में कई बार क्या होता है, अंश के मान बराबर होते हैं और हर के मान अलग अलग होते हैं। जैसे मान लिया जाए यहाँ पर मैंने ले लिया पाँच बटे, यहाँ पर देखिए मैं एक छोटा सा प्रश्न ले रहा हूँ। जैसे मान लिया जाए हमने यहाँ पर ले लिया अब पाँच बटे तीन ले लिया, ठीक है, और यहाँ पर हमने ले लिया पाँच बटे चार और यहाँ पर हमने ले लिया पाँच बटे बारह। अब नीचे को देखिए, नीचे की संख्या अलग अलग है और ऊपर की संख्या एक ही है, मतलब इसमें अंश तो बराबर है लेकिन हर की जो संख्या है वो बराबर नहीं है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को कैसे हल करेंगे, तो याद रखिए इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने के लिए आपको क्या करना है, जो अंश में दिया है उसको सबसे पहले एक स्टेप आपको क्या, क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले उसको बाहर निकाल लीजिए, मतलब कॉमन निकाल लीजिए, ऐसा कर सकते हैं चाहे तो। तो ये पहला वाला में क्या बच गया एक बटे तीन, दूसरा वाला में क्या बच गया एक बटे चार, और तीसरा वाला में तीसरा वाला में बच गया एक बटे बारह। ये देखिए अब आपको क्या करना है, ये जो संख्या दिखाई दे रहा है अंदर में, कोष्टक के बाहर है, उसको आप, आपको कुछ नहीं करना है, बाद में उसको गुना करना है। बटे में दिया है एक बटे तीन, एक बटे चार और एक बटे बारह दिख रहा है, इसका आपको एलसीएम निकाल लेना है, लघुत्तम समापवर्तक निकाल लेना है। अब एलसीएम का मतलब क्या है, एक ऐसी संख्या ढूंढना है जो तीन के पहाड़ा में भी आ जाए, चार के पहाड़ा में भी आ जाए और बारह के पहाड़ा में भी आ जाए। तो निश्चित रूप से यहाँ पर जो आप संख्या देख रहे हैं, इसको मैं मिटा देता हूँ ऊपर को, ठीक है। आप जो संख्या देख रहे हैं उसमें एक संख्या ऐसा है जो तीनों के टेबल में आता है, जैसे कौन सा आता है बारह। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको पाँच को कुछ भी नहीं करना है, इसको जैसा दिया है वैसे लिख लीजिए। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर आप ब्रैकेट लगा दीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए बारह, बारह जो है तीनों के टेबल में आते हैं, तो बारह को आपको लिख लेना है नीचे में, ठीक है। ये काम हो गया। अब क्या करना है, तीन का टेबल आपने कितने बार पढ़ा, तीन का पहाड़ा कितने बार पढ़ने से बारह आता है, ठीक है। तो उसी का गुना करना है उसके अंश के साथ। अब इसके अंश में तो एक है भैया, हमने सरल कर लिया है इसके अंश में, तो तीन का गुना चार से किए, तीन चौक बारह, तो यहां पर क्या आएगा, चार आएगा, प्लस चार का गुना कितने बार करने से बारह आता है, तो चार का गुना तीन बार, चार तिया बारह, तो यहां पर उस तीन का गुना उसके अंश के साथ करेंगे तो इसके अंश में तो एक है, ये हो गया। प्लस बारह का गुना कितने बार करने से बारह आता है, तो एक बार, तो इसके अंश के साथ इसका गुना करेंगे, ये लो हो गया काम। बस इतना ही करना था, इससे ज्यादा आपको कुछ भी नहीं करना है। अब आपका उत्तर जो है बन गया है। कैसे उत्तर बनेगा भाई, पांच को तो अभी आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, ये तो बाहर में चला गया, इसको हम गुना कर देंगे बाद में। तो चार और तीन सात, ठीक है, ये पर सात हो गया, और सात लिखा है, सात के बाद प्लस एक और है, तो यहां पर कितना हो गया, ये आठ हो गया, ठीक है। तो आठ बटे कितना हो गया, बारह। अब ये कट रहा है तो कटाना है और नहीं कट रहा है तो नहीं कटाना है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर देखिए कट जाएगा, ये ये किससे कटेगा, चार दूनी आठ, और ये हो जाएगा चार तिया बारह, अर्थात यहाँ पर कितना बच गया, दो बटे तीन। लेकिन हमें तो इसका पूरा उत्तर भी निकालना है, जो कि अभी, अभी तक पूरा आंसर नहीं आया है। तो अब हम क्या करेंगे, हमारे पास पाँच पहले से है गुणित दो बटे तीन, तो ऊपर की संख्या को आप गुना कर दीजिए, तो पाँच दूनी कितना हो गया, दस, और दस बटे तीन। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही सरल तरीके से इस प्रकार आप भिन्नों को हल कर सकते हैं। निश्चित रूप से छोटे क्लास के जो बच्चे हैं उसको इस प्रकार के भिन्नों के सवाल जरूर सिखाना चाहिए। तो चलिए अभी मैं आपको एक प्रश्न दे रहा हूं, इस ये तो दो प्रकार के मैं प्रश्न देने वाला हूं। इस प्रश्न को आप लोग बनाकर जरूर देखिएगा, छोटे क्लास के बच्चे हैं मान ली जाए तो उसको इस प्रकार के प्रश्न जरूर देखिए दीजिएगा। जैसे यहाँ पर मैंने दो प्रश्न दिया था, तो यहाँ पर मैं फिर से दो अलग अलग पैटर्न में सवाल दे रहा हूँ। इन सवालों को आप लोग ध्यान से देखिएगा तो आपको इसी प्रकार के प्रश्न और भी बनाने होंगे। जैसे यहाँ पर दो बटे नौ है, प्लस चार बटे नौ है मान लिया जाए, और यहाँ पर प्लस सात बटे नौ। ये देखिए, ये पहला पैटर्न हो गया और इसी में हम दूसरा पैटर्न पर दे रहे हैं, है ना, जिसमें मान लीजिए ऊपर में सात है, ठीक है, सात बटे मान लीजिए यहाँ पर आ, हम कुछ भी दे देते हैं सात बटे पाँच, ठीक है। अब ये सम भिन्न और विषम भिन्न कुछ भी हो सकता है, उससे हमें मतलब नहीं है। ऊपर के भिन्न समान होनी चाहिए और नीचे अलग अलग संख्या हो सकता है, यहाँ पर दस भी हो सकता है और प्लस यहाँ पर सात बटे पंद्रह, ठीक है। ये लो, ये दोनों सवालों को आप लोग बनाकर जरूर देखिएगा और हो सके तो इसका उत्तर भी मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।